आस्ताम लेकूम हर दिल पाकिस्तान के साथ मैं हुआ अक्साहाले नाज़ीन आज हम मौजूद है जी 13 फिटनेस क्लाब में इस कॉवट 19 में हम बात की कि जान है तो जहान है और सब कहते हैं कि अपनी जान बचाएं तो जान बचाने के लिए बात की जाती है परेंट डामज सिचुएशन में अपने इम्यून सिस्टम को पास्ट करने की और उसको जो है वो स्ट्रेंथेन करने साथ ही कुछ एक्सपर्टीस की राय भी जानेगे कि उनका क्या कहना है कि क्या हम लोग जिम कर सकते हैं कि हम लोग वाक आउट कर सकते हैं या सिरफ हमें पबची और टिक-टॉक तक बहदूद हो जाना चाहिए और घर बेब बैट जाना चाहिए लेकिन यह जरूरी है कि हम एक घंटा अपने लिए निकालें वाक आउट करें और जो है अपनी अक्तिविटीज में चेंज लाएं अपनी हल्थ को भी बैटर करें और परडामिक सिचुएशन से लड़ जाएं आज हमाइसेत मौजूद है फिटनेस एक्सपर्टी नादिया साकेब उनसे जानेंगे कि उनकी क्या राया फिटनेस के बारे में क्यूंके वह अज़ ट्रेनर आज इंस्ट्रक्टर काम कर रही है अभी इस पैनाडामिक सिचुएशन में भी उन्होंने हार नहीं मानी और तमाम एसोपीस को फॉलो करते हुए फिटनेस को प्रमोट करिये तो सबसे पहले हम उनसे जानेंगे कि उनको वो फिटनेस के बारे में क्या सोच्टी है और फिटनेस को लेकर उनके क्या ख्यालात है असामनेकम सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आपका नादिया आपने हमें टाइम दिया तो सबसे पहले मेरा आपसे ये सवाल है कि फिटनेस आप क्या कहेंगी कि कि फिटनेस क्या है इसने पैसिकली अगर मेरे पॉयंटल की उसे देख जाय तो नहीं ये समझती कि ए लाड ताला की तरफ से बहुत बढ़ी नेमत है और इसमें अगर जो है अगर फिटनेस के लिए आप फिटनेस सेंटर जॉइन करें या फिर जिम जॉइन करें जिम तो हम लोग जो है हम लोग उने नाम दिया वह अगर हम अधर कंट्रीज में देखे तो अधर हमें ये जिम को नाम हैल्थ सेंटर दिया गया है तांके तंदृ जो हमें तगोदेओ करनी चाहिए उसके लिए हमें स्ट्रगल करनी चाहिए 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 करोना वायरिस हो यह कुछ भी एक्साइड हो हम हजारों रुपे देकर डॉक्टर के पास चले जाते लेकिन चंद रुपों के हाथे हम फिटनेस को समझते सिर्फ मशवले के तोर प अपने आपको पापजी टिक टॉक तक मेहदूद कर दिया स्पेशली हमारी यूथ में तो क्या उनको अपने आपको टाइम नहीं देना चाहिए एक घंटा ही बेशक निकाल ले लेकिन किसी तरहां से फिटनेस को प्रोमोट नहीं कर रहे हैं भी हम लोग देख रहे हैं यह अगर देखा जाए तो मेरे नजदीक यह है कि यह जो फिटनेस लवर हैं वो किसी तोड से चाहे उनकी जितनी भी तब्यत खराब हो जैसे हम अगर नमाज नहीं पढ़ते तो हमारे दिल को कुछ होता है कि हमने नमाज अदर नहीं किये लिए तो इसी तरह से जिनको फिटने कुछ अखर चाहें उनको भी यह होता है कि हमने आज अपने आपको फिट रहने के लिए हमने कोई वर्क आउट नहीं किया और हम उसकी तरफ का जाते हैं जिम की तरफ जाते हैं और फिर वहां पर अपना बड़ अटर करके अपने दिल को मुटमें करते हैं कि अगर हमने इं और हमने ज्यादा से ज्यादा जिम में वर्क आउट करके जो बिमारी के खिलाफ पैदा करने वाले जरतीम होते हैं उनको हमने खतम करना यहीं पर हमने वो सिचुएशन पैदा नहीं करनी है जिसके अंदर हम होस्पिटल जाए और हम आई सियू में जाए इस से अच्छा बैतर यह है कि हम जिम जुआइन करें और अपने आपको फिट करके सब को दिखाए नादिया आप में बहुत अच्छा पॉइंट यहां पर रेस किया कि लोगों ने सिरफ जो है पैनेटामिक सिचुएशन को जो है वो जरिया बना कर और उसको बेस बना कर फिटनेस जो है वो उसके उपर बिल्कुल भी नहीं आ रहे उस तरफ साथ ही मैं आपसे यह भी जाना चाहूंगी कि आपके जिसां आपने का कि जिम में एडमिशन लेते हैं तो इस तरह से लोग सिरफ दूबला होने आते तो क्या जब आपके जिम में लोग एडमिशन लेने आते हैं तो वो किस अरादे से आते हैं क्या सिरफ उनका इरादा होता है कि हमारा वेट गिर जाए या फिर वो फिटनेस को प्रमोट करते है या तंदृस्ती की तरफ जाते हैं बहुत अच्छा कुस्चिन की है आपने अक्सा और ये इस सिच अच्छा के वो फॉरन से दुबली हो जाए हमें सबसे पहले जहन पर ये अपने कॉंसेट किलियर करना है कि हमने दुबला नहीं होना है हमने फैट लोस एक हल्दी डाइट से हमने अपने आप पो फिट रखना है और दूसरा ये कि यहां जो मैंने जादातर देखा है लेड तर दे रह комментар şekilde झाने हो तो अपने पर फॉर यहां फिर ऐने गचाना चाना फिर छह जाना यह तो सब्सक्यां ढाया होता है उसके बाद भूआणियों कि अ पर दूबली हो जाए हम इतने सालों का तो आपकी वज़न इतना बढ़ चुका है तो एकदम से मैजिक नहीं हो सकता कि आपने हेल्दी डाइट से आपने आपको कवर करना है अपनी कैलरीज को पर्ण करना है अपने आपको फिट एंड हेल्दी बनाना है आप यहां पर मझे यह भी बताएं कि फिटनेस की जिसना से हम बात करें तो किस तरह के डाइट प्लान आप जो है अपने जो फिटनेस लाप में आपके यहां पर एडमिशन लेते हैं लोग उनको किस तरह से आप इंस्ट्रक्ट करती है और कैसे लोगों को आप कोंसी डाइट बताती है पिकेज हमने आज कल देखा है कि इंट्रमिटन फास्टिंग भी आच चुकी है बाइस-बाइस घेंटे आप भूके रह रहे होते हैं आप हेल्थी डाइट नहीं ले रहे होते और उसके बाद जो है आपकी वेट से ज्यादा जो है वो आपकी हेल्थ एफेक्ट कर नहीं लेकिन उनको जो मसायल करनाकर औरते हैं चलोंगर वेट कम हो भी जता बहुत जाओ जादा अगर पाक करते है यह पर ड्राइट नहीं लेते तो उनको फर्क पढ़ता है लेकिन उनको मजीद आगे जाके ये उनको रेलाई होता है कि मिधायों भी हुआ है हमारी भाइटमीन्स की वॉन्स वाइटमीन्स की घफिशन्स की डिफिशन्स यह रही है और हम उसको किस लह दुक्टरों की जाकरका कि हम kolay उनको समझाते हैं कि अगर हमने से काफ नो कर भी फेत लोस करना तो उस से आप लेहLदी डाइट से करना ताकि उसे इम्यून सिस्टम जो हमारा बिल्ट अपो और जब हम हम हैल्दी डाइट लेंगे और एक और बात में किलियर करना चाहूंगी जादा तर लोग ये बोलते हैं कि हमने साथ बजे के बाद आठ बजे के बाद नहीं खाना जो साथ और आठ बजे के बाद खाना नहीं उनके साथ जादा तर ये होता है कि वो बढ़ापे की तरह जाने लग जाते हैं हमें साथ हमें रात को खाना चाहिए लेकिन अच्छी डाइट के साथ अगर हम जैसे कदू होता है बड़ा कदू होता है उसकी हम स्मूधी बना लें तो हमारे मेटापॉलिजम को वो तेजी से बूस्ट करता है इसी तरह से अगर ये होता है कि हम अगर ये है कि आपने जादा नी खाना जादा कोई चीज नी लेनी लेकिन मेटापॉलिजम सुभा में जादा वर्क करता है ये बिल्कुछ सही है पात है लेकिन आपने रात को जो मेटापॉलिजम कम वर्क कर रहा है आप आपको किस तरहां से आपको फिटनेस क्लाब पे और किस तरहां से आपको फिटनेस क्लाब मुतासर हुआ इस पैनेटामिक सिच्वेशन में किस तरहां से आपको फिटनेस क्लाब में पाएं इस पैनेटामिक सिच्वेशन के और किस तरहां से आप लोगों में बेरोजगारी का सामना करना पड़ा है उनकी सोर्स अप इंकम 50 से 40 परसंट हो गई है यानि 100 परसंट भी नहीं तो लोग फिर यह समझते हैं कि हम अगर जिम को जॉइन करते हैं तो यह शायद हमारा एक शुगल मेला है अलगी ऐसा नहीं है अगर कविट-19 अगर आए तो आपको अपने स्ट्रॉंग करना चाहिए जिसमें वह वर्क आउट आके करें और इम्मिन्यूटी पावर उनकी स्ट्रॉंग लोगों में जादा तर कॉंसेप्ट यह होता है कि अगर हम जिम जाएंगे हम वर्क आउट करेंगे अरो बेक्स योगा जुंबा क्रॉस्पिट वगरा कर तो एमें उनकी स्ट्रॉंग च्रॉंग जाएंगे हम लोग बीकॉष्पिस के साथ हम लोग यह हम लोग सिज पर रहते हैं अपने क्लाइंट को लेके चलरे हैं उनको वर्क आउट करवा रहे हों आख़ाय। अरह हम क्बद़िल्ललह के साथ घल पर अच्छा काम करेंगे हैं और अव्ट क्लाइट भी हमारे एस उपीस को फॉलो कर रहे हैं और आ रहे हैं और यहां पर जॉइन भी कर रहे हैं फर्क तो पढ़ा है माईश्यत पे बहुत जादा फर्क पढ़ा है लेकिन जैसे हमारे जून जुलाई की ऑफ सीजन में बच्ची यह बहुत जादा आती ती स्कूल गॉइंग होती थी यह कॉलिज गॉइंग होती थी वह डर और खौफ और खौफ और खौफ और हरास की मुप्तिला हुई नहीं है जैसे हमने जून नहीं करना है और वह करोना की वज़ते लेकिन अलहमदुलिल्लह के जिन काफी लोगों में अवेर्नस है के हमने जी के नादिया बस लास्ट कॉश्चन मेरा आपसे यह कि फिटनेस को हम प्रोमोट करें आज के प्रोग्राम में तो मैं आपसे यह जाना चाहूंगी कि जो लोग आज भी मुतासिर हैं और जो लोग आज भी फिटनेस की तरफ नहीं आते और हम उनको जितना भी मोटिवेट करते तो वो यही कहते है कि हम कल से शुरू करेंगे तो उनको आज से शुरू कराने के लिए उनका आपका उनके लिए आपका एक लास्ट मैसिज क्या जाएगा मेरा उन सब तमाम लोगों से यह रिक्वेस्टे के बजाए यह कि आप डॉक्टर के पास जाएं और डॉक्तर आपको रिक्म breaking करें किआप च्टिप्टर क्लाइंट आए जिनको शाटिका के पेहन हुआ बैकबॉन का पेहन हुआ उनको डॉक्टर ने रिकमंड किया और अहल अम्दोलिल्ला के उनके हजबन खुशी खुशी बहेचते हैं यहां पर जिम पे के जिसने डॉक्टर्स वगरा से फाइदा नहीं हुआ जितना हमने उनकी इम्मिनिटी पावर को स्ट्रॉंग देखा उनके पेन में रिलीव देखा तो इस तहां कि जो जितने भी मेंबर्स हैं या लोग हैं उनमें यह मैं बोलना चाहूंगी कि वह लाजमी तोर से फिटनेस सेंटर या फिर जिम को जॉइन करें और अपने इम्मिनिटी पावर को स कुछ नहीं है यहां पर आपको हैल्थ मिलेगी यहां पर आपको फिटनेस मिलेगी बस में यही कहना जो बहुत शुक्रिया नाजरीन आज हमाई सब फिटनेस एक्सपर्टी नादिया मौजूद थी उन्होंने अपने ख्यालात आपके साथ शेयर किये और बताया कि फिटने होने का और स्मार्ट होने का नाम नहीं है बलके फिटनेस नाम है अपने आपको तंद्रुस रखने का हम इसी तरह से कुछ नए दिलचस्प टॉपिक्स लाएंगे आपके लिए और मजीद जो है वो अपने चीजों को बहतर बिनाएंगे और इसी तरह से जो है वो मज़े से के टॉपिक्स लाएंगे और आप भी हमारे फेस्बुक पर कमेंट करके बता सकते कि आप किस तरह से चीजों को देखना चाहते हैं आप से मुलकात होगी इन्शालत अला अगले प्रोग्राम में अपना ख्यार रखेगा अल्ला हाफिज